हाई एवरिवन आज की वीडियो में आप सीखेंगे की आउनलाइन कोश्चन पेपर कैसे डामलोड करते हैं दोस्तों आपको परसू से जुड़ी बहुत सारी जनकारी आपको मिलने वाला है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बगल में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजे ताकि कोई भी अपडेट मिश न हो आपको अपने फेवरेट ब्राउजर को ओपन कर लेना होगा तो मैंने ओपन कर लिया है उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च कर लेना होगा PRS सबसे पहले दोस्तों आपको फ्रीडाउट के लकीर पे क्लिप करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे desk कर लेना होगा तो चलिए हम यहाँ से कर चुके हैं उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे search करेंगे PRSU तो मैंने यहाँ पे search की इसलिए मैं नीचे पे click कर देता हूँ उसके बाद interface इस प्रकार दिखाई देगा तो दोस्तों पंडी तरवी संकर का दो website है एक website में उसका बहुं सारा information आता है और एक website में हम question paper download करते हैं admit card download करते हैं प्रिक्षाफ हम भरते हैं तो first वाला website यह है और second वाला website यह है जो कि हम लोग का second वाला website first number पे आया है तो हमें first number website पे click कर देंगे पे बाद website open हो जाएगा तो आपको यहाँ पे option दिखाए देगा question paper for exam 2021 इसी में आपको click करना होगा चलिए दोस्तों हम यहाँ पे click करेंगे click करने के बाद आपको यहाँ पे दो option मिलेगा semester exam UG और दूसरा है semester exam PG दोस्तों first का full form है undergraduate और PhD का full form है post graduate आप जिस category के होंगे उस पे आप click करेंगे तो दोस्तों मैंने first वाले हूँ इसलिए मैं first पे click करूँगा उसके बाद दोस्तों देख लिजे यहाँ पे question paper आपको यहाँ पे दिखाए देगा जिस दिन आपका exam होगा उस दिन इस website में पहले ही आदा घंटा पहले ही upload कर दिये जाएगा दोस्तों question paper तो देख लिजे friends यहाँ पे आपको question paper में आपको code दिया रहेगा तो अपना code देख लिजेगा question paper का यहाँ पे और right side में आपको यहाँ पे click to download लिखा होगा तो देख लिजे friends यहाँ पे लिखा हुआ है तो आपको अपना question paper का code देखना होगा उसके बाद दोस्तों आपको right side पे दिखाई दे रहा है एक box निले color का उसी में आप जाकर आपको प्रशन पत्र को download करने न होगा तो चलिए दोस्तों हम example के लिए को भी एक question paper के right side के इबे पे click करते हैं click करने के बाद दोस्तों आपको option मिलेगा download करने का तो यहाँ पे आप download पे click कर दीजे तो चलिए यहाँ पे click करने के बाद दोस्तों हम इसको open करेंगे open करने के बाद देख लिजे friends आपका question paper यहाँ पे download चुका है आप इसको पूरा चेक कर लिजे अकि आपका question paper है की नई I hope की वीडियो आपको अच्छा लगा हो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को share कीजे like कीजे और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को भी subscribe कर लिजे